हेलो एवरीवन, यस मैं Sovind Sir आप सभी का एक बार फिर Eklavya Batch में बहुत बहुत स्वागत कर रहा हूं। Eklavya Batch स्पेशली बनाई गई है MHT-CET, JEE Mains और नीट एग्जाम के लिए। तो जो बच्चे जेईई मेंस, नीट और MHT-CET के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो प्लीज़ जल्दी से ज्वाइन हो जाइए Eklavya Batch में। जो इसका लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप वहां से जो हमारा Telegram Channel है उस पर ज्वाइन हो सकते हैं। और सिर्फ chemistry नहीं बल्कि फिजिक्स और मैथ्स के भी वहां पे आपको लेक्चर्स मिलेंगे डेली बेसिस पे। तो चलो स्टार्ट करते हैं। आज हमारा जो इंट्रोडक्शन ऑफ Polymer Chemistry चल रहा है या फिर मैं पॉलीमर चैप्टर कहूँ तो इसका आज हमारा चल रहा है लेक्चर नंबर 3 और ये अपने आप में काफी इंपॉर्टेंट लेक्चर होने वाला है क्योंकि यहाँ पे मैं डिस्कस करने वाला हूँ एप्लीकेशन ऑफ Polymers। मतलब ये जो पॉलीमर हम पढ़ रहे हैं एग्जैक्टली इसका यूज कहाँ होने वाला है। तो कहीं ना कहीं एप्लीकेशन बोलो, इंपॉर्टेंस बोलो या फिर uses of Polymer बोलो। कुछ चीजें मैंने व्हाइट बोर्ड पर रखी हुई है आपके लिए ताकि आप जल्दी से यहाँ पे देख सको। तो जो सबसे पहला इंफॉर्मेशन मैं लेने वाला हूं वो है मेरा LDP, low density polythene. Low density polythene कैसा दिखता है ये मैंने ऑलरेडी पिछले लेक्चर में बता दिया है। तो प्लीज अगर आपको LDP के बारे में जानना है तो आप आराम से पिछला लेक्चर देख सकते हैं। वहां पे मैंने इसका प्रिपरेशन जो होता है, इसके कैटलिस्ट क्या होते हैं, क्या इसका मोनोमर होता है, सब मैंने डिस्कस किया हुआ है। ठीक है, तो जो LDP होता है, लो डेंसिटी पॉलीथीन होता है, वो किस काम में आता है? तो जनरली वो होता है आपको पाइप्स फॉर एग्रीकल्चर। जो एग्रीकल्चर होती है, जो खेती होती है, उसके लिए जो हम पाइप यूज करते हैं पानी लगाने के लिए या पानी डालने के लिए, उस पाइप को बनाने के लिए हम LDP जो पॉलीमर होता है उसका यूज करते हैं। उसके बाद इंसुलेशन टू इलेक्ट्रिक केबल, जो इलेक्ट्रिक केबल होता है उसके ऊपर जो इंसुलेशन वायर लगे होते हैं जिससे कि हम टच करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी फ्लो होने के बाद भी अगर हम किसी वायर को पकड़ते हैं, टच करते हैं, तो हमें इलेक्ट्रिक शॉक नहीं लगता है। क्यों नहीं लगता है? क्योंकि उसके ऊपर एक कोटिंग होती है और वो कोटिंग कहीं ना कहीं LDP से बना होता है। चलेगा, आपको बॉटल बनाने के लिए यूज किया जा सकता है, अट्रैक्टिव कंटेनर बनाने के लिए यूज किया जा सकता है। इस बात का ध्यान देना कि जो LDP होता है वो किस तरह का पॉलीमर है, तो ये होता है ब्रांच्ड पॉलीमर। ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है आपके लिए। और जितने भी डबल बॉन्ड वाले, क्योंकि ये भी डबल बॉन्ड से बनता है, जिसका मोनोमर होता है वो डबल बॉन्ड कंटेन करते हैं, तो जितने भी डबल बॉन्ड से जो बनते हैं, जिनके मोनोमर में डबल बॉन्ड होता है, वो सब के सब कहीं ना कहीं फ्री रेडिकल मैकेनिज्म को फॉलो करते हैं, जो मैंने ऑलरेडी, अ, कहीं ना कहीं फर्स्ट लेक्चर में या सेकंड लेक्चर में एक्सप्लेन किया हुआ है, तो आप जाके जरा पीछे देख लीजिए। बात करेंगे HDP। HDP को बनाते समय स्पेसिफिक कैटलिस्ट यूज करते हैं। अगर आपको याद होगा तो हमने यूज किया था जिगलर नेट्टा, याद है सबको? Very good. तो जिगलर नेट्टा का, जिगलर नेट्टा की मदद से हम HDP बनाते हैं। अब क्वेश्चन ये है कि हाई डेंसिटी पॉलीथीन किस काम में आता है, कहां पे यूज होता है? तो हाई डेंसिटी पॉलीथीन यूज होता है टॉयज बनाने के लिए, house hold articles like buckets हो गया आपके लिए, डस्टबिन हो गया आपके लिए, पाइप्स हो गए, बॉटल्स हो गए। लेकिन एक चीज ध्यान देना, ये सारी चीजें जो होंगी वो कहीं ना कहीं स्ट्रांग होनी चाहिए, हार्ड होनी चाहिए। ठीक है, जो हाई डेंसिटी पॉलीथीन होता है वो हार्ड मटेरियल को बनाने के लिए यूज करते हैं। ड्रम हो गया, कंटेनर हो गया, ऐसी चीजें जो काफी टफ होती है कहीं ना कहीं। तो याद रखना है कि हाई डेंसिटी, एच से हार्ड, हार्ड याद रखना और एच से हाई डेंसिटी भी याद रखो। तो ये आपके लिए सबसे ईजी तरीका है कि जब कभी भी कोई ऐसी चीज आप बना रहे हो जो काफी हार्ड है तो याद रखना हाई डेंसिटी पॉलीथीन आप यूज करने वाले हो। यहाँ पे कुछ यूजेस दिए गए हैं जो आपको एग्जाम में यूजफुल होंगे MHT-CET, JEE और नीट के एग्जाम में। बात करेंगे टेफ्लॉन। टेफ्लॉन जो होता है, अगर आपको याद होगा C F two double bond C F two इसका मोनोमर था। याद रखना ये जो होता है अपने आप में, ये इसका जो, अ, आंसर होता है कि मतलब जो टेफ्लॉन होता है, अगर मैं उसको देखने जाऊं तो C F two double bond C F two से बनता है, आजू बाजू सिंगल बॉन्ड लगाते हैं, नो डाउट। बट क्वेश्चन ये है कि इसका खासियत क्या है, इसका इंपॉर्टेंस क्या है। तो याद रखना टेफ्लॉन की सबसे बड़ी खासियत यह है कि वो आग नहीं पकड़ता है। ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जब भी आप टेफ्लॉन की बात करेंगे तो यह आग नहीं पकड़ता है बच्चे। इससे फायदा ये होता है कि आप उस जगह पे यूज कर सकते हो इसको जहां पे आपको लग रहा है कि यार मुझे, अ, फायर से रिलेट करना है, तो ये कहीं ना कहीं फायर रेजिस्टेंस माना जाता है, इसलिए इसका यूज हम करते हैं नॉन स्टिक कुकवेयर में करते हैं, ऑयल सील और गैस्केट्स में किया जाता है। जनरली बहुत जगह पे ऐसा होता है कि हम चीजों को पैक करने के लिए भी कुछ केमिकल्स का यूज करते हैं, तो इसमें हम टेफ्लॉन को रख सकते हैं। चलेगा। अब बात करेंगे ऑर्लॉन। ऑर्लॉन जो होता है एक तरह से जो, अ, ठंडी के टाइम पे कोल्ड कंट्रीज में बहुत सारे, नॉर्मल हमारे इंडिया में भी अगर आप देखेंगे, अ, अगर आप नॉर्थ साइड में चले जाएंगे तो बहुत ठंडी पड़ती है, तो ठंडी से बचने के लिए लोग क्या करते हैं, ऊनी कपड़े पहनते हैं। अब क्वेश्चन ये है कि इतना ऊन लाया कहाँ से जाए, जहाँ से ठंडी से, अ, बचने के लिए जो कपड़े बनते हैं वो किसी न किसी ऐसे केमिकल से बनते होंगे जिसके अंदर ऊन की प्रॉपर्टी, मतलब वूल की प्रॉपर्टी होती होगी। यस, ऑर्लॉन वही केमिकल है जो बिल्कुल उस ऊन या फिर ऊल को सब्स्टिट्यूट करता है और उसकी जगह पे अपने केमिकल से क्या करेंगे हम कपड़े बनाते हैं। तो यहाँ पे जो ऑर्लॉन होगा उसका यूज करते हैं as a substitute for wool, जो कि ऊनी कपड़े होते हैं उनकी जगह पे या, या ऊन के जो कपड़े होते हैं तो वो इसी केमिकल से बनाए जाते हैं। सिंपली आप ये बोल सकते हो। चलेगा। नायलॉन 6 की बात करेंगे। नायलॉन 6 जो होता है, एक चीज ध्यान देना, नायलॉन 6 जो होता है ये रिंग से बना था, अगर आपको याद होगा तो ये कैप्रोलैक्टम एक रिंग आपने लिया था और इस रिंग को आपने स्ट्रेट चेन में कन्वर्ट किया था। तो क्वेश्चन ये है कि नायलॉन 6 का जो क्लासिफिकेशन है या नायलॉन 6 किस कैटेगरी में आता है, तो आपको बता दूं मैं कि नायलॉन 6 जो है वो अमाइड लिंकेज लेके चलता है, तो नो डाउट अमाइड लिंकेज है, बट ये आता है रिंग पॉलीमराइजेशन में। चलेगा। जेई और नीट में ये कंसेप्ट नहीं था, इसलिए मैं इसे अब इंट्रोड्यूस कर रहा हूं, ठीक है, कि भाई नायलॉन 6 जो होता है वो रिंग पॉलीमराइजेशन के अंदर इंक्लूड किया जाता है। रिंग पॉलीमराइजेशन का मतलब होता है कि जहां पे एक रिंग होगा और पॉलीमराइजेशन के बाद कहीं ना कहीं उसका जो है कि कन्वर्जन स्ट्रेट चेन में हो जाएगा। चलेगा। इसमें अमाइड लिंकेज पाया जाता है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट होने वाला है। तो रिंग पॉलीमराइजेशन याद रखना, नायलॉन 6 बेस्ट एग्जांपल होगा। अब क्वेश्चन ये कि इसका यूज कहां पे करते हैं, तो टायर कॉर्ड, टायर के अंदर इसका यूज करेंगे, फैब्रिक एंड रोप्स में इसका यूज करते हैं। तो नायलॉन की रस्सी भी बनती है, आपको थोड़ा बहुत आइडिया होगा कि नायलॉन की रस्सी भी बनाई जाती है। अब आते हैं नायलॉन 6,6। नायलॉन 6,6 क्या होता है, तो नायलॉन 6,6 जो होते हैं इसमें दो मोनोमर होते हैं, ये कंडेंसेशन का बेस्ट एग्जांपल होता है।
स्टेप ग्रोथ पॉलीमराइजेशन, एक चीज और ध्यान देना, ये जो रिंग वाला आता है रिंग पॉलीमराइजेशन, ये भी स्टेप ग्रोथ पॉलीमराइजेशन का बेस्ट एग्जांपल है। तो कभी आ गया क्वेश्चन में कि नायलॉन 6 जो है वो किस कैटेगरी में आ रहा है और आपको स्टेप ग्रोथ पॉलीमराइजेशन ऑप्शन में दिया है, तो टिक मार्क करना, टिक मार्क करना, क्योंकि स्टेप ग्रोथ पॉलीमराइजेशन एप्लीकेबल है। चलेगा, क्वेश्चन आ रहा है आपके लिए नायलॉन 6 का यूजेस। तो नायलॉन 6 का यूजेस क्या हो सकता है? नायलॉन 6 का यूजेस यहाँ पे दिया हुआ है, कुछ जैसे शीट हो गया आपका, बेड शीट हो गया जैसे, ठीक है, ब्रिस्टल फॉर ब्रशेस हो गया, जो ब्रश के हम लोग ब्रिस्टल देखते हैं, ठीक है, जो उसके आप देखे होंगे बहुत जगह पे कि जो ब्रश होता है वो जिससे बनता है, जिस, अ, बोलते हैं ना प्लास्टिक का कुछ, अ, मटेरियल होता है जिससे वो बनता है, तो वो जनरली नायलॉन 6 होता है, ठीक है। सर्जिकल सर्चर्स हो गए आपको, जो हम लोग देखते हैं कि सर्जिकल जब होता है, जब कभी कोई ऑपरेशन होता है तो उसको ब-, अ, टाँके हम बोलते हैं लगाने के लिए, तो उसके लिए जो रस्सी यूज होती है या फिर जो धागे यूज होते हैं कहीं ना कहीं नायलॉन 6,6 के बने हुए चीज़ों से होते हैं, ठीक है। टेक्सटाइल में भी इसका यूज किया जाता है। तो ये बेसिक यूजेज हो गए, जल्दी से गो थ्रू कर लीजिए, बहुत ही इंटरेस्टिंग कंसेप्ट है ये अपने आप में। चलेगा, देख लीजिए जल्दी से। एक चीज हमेशा याद रखना, अगर आप एंट्रेंस से डील कर रहे हो, अगर आप एंट्रेंस से डील कर रहे हो तो आपकी एम एकदम क्लियर होना चाहिए। हमेशा दो प्लान लोगों के माइंड में होता है, अगर आपके पास प्लान ए और प्लान बी दोनों है तो कहीं ना कहीं आप, मैं कहूंगा कि आप सक्सेसफुल बहुत मुश्किल से होने वाले हैं। बहुत बेस्ट तरीका आपको बता रहा हूं मैं, अगर जो लोग चाहते हैं कि मेरा सिलेक्शन इंजीनियरिंग में हो जाए या फिर मेरा सिलेक्शन जो है मेडिकल में हो जाए इजीली, तो आप अपना गोल जो एकदम फिक्स रखो, अपना जो गोल है वो फिक्स रखो, सिर्फ एक ही प्लान लेके चलो कि मुझे इंजीनियरिंग या मेडिकल में एडमिशन लेना है। अगर आपने प्लान बी रख लिया है तो समझ लेना कि आपका एडमिशन नहीं होने वाला है, ये कंफर्म है। The best way to make your plan A successful is to kill your plan B. Simple. अगर आप अपना प्लान बी बना के रखे हो कि नहीं अगर मेरा यहां पे एडमिशन नहीं होता है तो मैं ये करूंगा, या फिर यहां पे एडमिशन नहीं होता तो मैं ये करूंगा, तब आप समझ लेना कि मुश्किल आपके एडमिशन के लिए, क्योंकि माइंड में वो चीज घूमती है कि ठीक है ये नहीं हुआ तो भी हो जाएगा। इसीलिए आपका एम एकदम क्लियर होना चाहिए कि भाई अगर आप 10 जगह पे चल रहे हो तो मुश्किल होने वाली है। अपने एम को एकदम बोलते हैं ना टारगेट ओरिएंटेड, टारगेट ओरिएंटेड रखो कि भाई मुझे ये करना है और इसमें ही मुझे करना है, तब आपको कोई नहीं रोक सकता है उस पर्टिकुलर फील्ड में आपको आगे बढ़ने से, ये गारंटी है मेरी। तो चलो शुरू करते हैं अगला कंटेंट। तो चलो शुरू करते हैं नेक्स्ट कंटेंट जो होने वाला है हमारा uses of Polymer के अंदर टेरिलीन, जिसको हम एक और नाम से जानते हैं that is called as polyester, या फिर हम बोल सकते हैं डेक्रॉन। अगर आपको याद होगा ये बहुत इंपॉर्टेंट था, स्पेसिफिक कैटलिस्ट के फॉर्म में ये होता है। अगर आपको याद होगा जिंक एसिड और, अ, कुछ एंटीमनी ट्राइऑक्साइड करके हमने कैटलिस्ट लिया हुआ था, ये सब आपको याद होना चाहिए जो मैंने लास्ट लेक्चर में ऑलरेडी करा के दिया हुआ है। अब हम बात करेंगे कि जो टेरिलीन है, डेक्रॉन या पॉलिस्टर है, उसका यूज कहाँ पे करते हैं। तो आपने सुना होगा कि बहुत सारे कपड़े होते हैं जो हम बोलते हैं तेलीकाट बोलते हैं जिसको हम अपने नॉर्मल लैंग्वेज में, ठीक है, that is called as terrycot, ठीक है। तो इसका यूज हम टेरिकॉट में करते हैं, या कुछ ऐसे ऊनी कपड़े होते हैं जो अगेन टेरीवुल के फॉर्म में जाने जाते हैं, तो इसका यूज हम उस ऊनी कपड़े को बनाने के लिए भी करते हैं। सेफ्टी हेलमेट्स के लिए भी, मतलब ये जो ऊपर के जो कवर होते हैं कहीं ना कहीं अच्छे हार्ड मटेरियल से बनते हैं, तो दैट इज सेफ्टी हेलमेट के लिए भी इसका यूज किया जाता है। कुछ बॉटल्स और पैकेजिंग कंटेनर के लिए भी क्या करते हैं, इसका यूज हम आसानी से कर सकते हैं। तो ये इसके यूजेस हो गए। नेक्स्ट बात करेंगे हम बैकेलाइट। बैकेलाइट और मेलामाइन, मैं वापस यहां दिखा रहा हूं आपको, बैकेलाइट और मेलामाइन फॉर्मल्डिहाइड जो दिख रहा है यहाँ पे, ये जो दो कंटेंट है ये आपके MHT-CET वालों के सिलेबस में नहीं है, बट जेई और नीट के सिलेबस में ये होगा। तो मैं ये सिर्फ बता रहा हूं ताकि आपको एक अंदाजा मिल जाए कि क्या है। पहली बात, बैकेलाइट का प्रिपरेशन भी मैंने आपको नहीं सिखाया था, तो उसके लिए जो मोनोमर यूज होता है वो होता है फिनॉल और फॉर्मल्डिहाइड। ध्यान से सुनो क्या बोल रहा हूं मैं। बैकेलाइट का मोनोमर क्या होगा? फिनॉल और फॉर्मल्डिहाइड। जब हम फिनॉल और फॉर्मल्डिहाइड को रिएक्ट कराएंगे तो एक कंपाउंड बनता है दैट इज लीनियर पॉलीमर, जिसको हम बोलते हैं नोवोलैक, जो कि स्पेसिफिक पेंट में यूज होता है। उसके बाद जब उस नोवोलैक को मैं और फर्दर क्या करूंगा, पॉलीमरेशन करूंगा विद अदर, और जो मैं कंपाउंड लेने वाला हूं उसके साथ में, तब हमें मिलता है बैकेलाइट। बैकेलाइट जो होता है बहुत अच्छा ग्लास की जगह पे यूज कर सकते हैं आप। तो अगर मुझे सब्स्टिट्यूट ऑफ ग्लास लेना है तो मैं बैकेलाइट का यूज करता हूं। आप देखेंगे बहुत जगह पे जो प्लाई होती है, ठीक है, जो सरमाइका जिसको हम बोलते हैं, वहां पे आप देखेंगे तो बैकेलाइट लिखा होता है, क्योंकि वो बैकेलाइट एक लेयर होता है, प्लास्टिक होता है, बहुत पतला कोटिंग होती है चमक क्रिएट करने के लिए, तो ग्लास की जगह पे इसका यूज किया जा सकता है। जो टेलीफोन होती है उसके इंस्ट्रूमेंट में, वायर वायर में हम क्या करते हैं, इसको यूज करते हैं। किचन वेयर में यूज करते हैं। इलेक्ट्रिक स्विचेस जो होती हैं, जितने भी स्विच आपके आजू बाजू दिखाई दे रहे हैं इस समय घर के, ये सब के सब बैकलाइट नामक जो प्लास्टिक होती है उससे बनाई जाती है, बहुत ही हार्ड होती है। बैकलाइट प्लास्टिक जो होता है वो थर्मोसेटिंग के अंदर आता है, और थर्मोसेटिंग जो होती है बच्चे वो मैंने ऑलरेडी सिखा दिया है लेक्चर नंबर फर्स्ट में, तो प्लीज जाइए और लेक्चर नंबर वन को विजिट कीजिए। बात करेंगे इंसुलेटर्स के फॉर्म में भी यूज करते हैं, जो स्विचेस होते हैं या जो अंदर के कुछ जो इलेक्ट्रिक इंस्ट्रूमेंट्स होंगे कहीं ना कहीं, वो सब क्या होंगे तुम्हारे इंसुलेटर के फॉर्म में ही काम करते हैं। वो सब के सब हम क्या करने वाले हैं यहाँ पे बैकलाइट की मदद से बनाते हैं। बात करेंगे melamine formaldehyde polymer. Melamine formaldehyde polymer जो होता है ये किससे बनता है? तो ये बनता है मेलामाइन और फॉर्मल्डिहाइड के मोनोमर से। मतलब मेलामाइन और फॉर्मल्डिहाइड ये दो कंपोनेंट होंगे जो अपने आप में ये मोनोमर दिखाएंगे। MHT-CET वालों के लिए ये दो कंटेंट नहीं है बिल्कुल, लेकिन फिर भी मैं करा रहा हूं ताकि जो बच्चे जेई और नीट के हमसे जुड़े हैं उनको भी नुकसान नहीं होना चाहिए। तो मेलामाइन और फॉर्मल्डिहाइड का क्वेश्चन ये है कि सर इसका मोनोमर क्या होगा, तो मोनोमर ही यही होने वाला है, मेलामाइन और फॉर्मल्डिहाइड ही उसका मोनोमर है। चलेगा। अब इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन होगा वो आपको देगा मेलामाइन फॉर्मल्डिहाइड पॉलीमर। यूज कहां करते हैं? तो कॉमन सी बात है कि जो सेट होता है, डिनर सेट होता है जिसको हम बोलते हैं, ठीक है, आप देखेंगे बहुत अट्रैक्टिव चीजें डिनर सेट पर रखी जाती हैं, वो सारे प्लेट हो गए या फिर जो क्रॉकरीज हम बोलते हैं जनरली, वो सारी चीजें हम मेलामाइन फॉर्मल्डिहाइड से बनाते हैं। तो आप देख सकते हो decorative table tops like Formica plastic dinnerware. तो इस चीजों से क्या करते हैं हम बेसिकली, इन चीजों से हम क्या करते हैं, प्लास्टिक डिनर वेयर जो होते हैं, जो अट्रैक्टिव चीजें होती है, हम क्या करते हैं इनसे बनाते हैं। चलेगा। नियोप्रीन ये अपने आप में रबर है, बट मैंने लास्ट टाइम इसका रिएक्शन कराया था इसलिए मैं यहाँ पे करा जाता हूँ। तो ये रबर है, बिल्कुल कंफ्यूजन होने की सर ये कहां से आ गया, ये है रबर, ठीक है, ये रबर है, बिल्कुल कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। नियोप्रीन जो होता है वो pipes for transport of gasoline, मतलब जो गैस होती है उसके लिए जो हम पाइप यूज करते हैं, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, नियोप्रीन नामक जो रबर होती है उससे बना हुआ पाइप हम यूज करते हैं। याद रखना कि नियोप्रीन जो होता है उससे बना हुआ जो रबर होगा या फिर उससे बना हुआ जो इंस्ट्रूमेंट्स रहेगा वो कहीं ना कहीं पेट्रोल या फिर डीजल या फिर अदर जो ऑर्गेनिक केमिकल्स होती है उसका कोई असर इसके ऊपर नहीं पड़ता है। ये खासियत है नियोप्रीन की, ये अच्छी बात है इस नियोप्रीन की, ठीक है। साथ में और बोला है गैस्केट्स बनाने के लिए यूज करते हैं, इंसुलेटिंग केबल बनाने के लिए यूज करते हैं, जैकेट्स हो गया, बेल्ट्स हो गया, पावर ट्रांसमिशन के लिए। तो मतलब जब आप देखेंगे बहुत सारे आप देखेंगे कि जो बड़ी बड़ी कंपनियां होती हैं जो इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करती हैं, तो वो क्या करते हैं, ग्राउंड से वायर को लेके जाते हैं। तो उस वायर के ऊपर जो कोटिंग होती है वो कहीं ना कहीं नियोप्रीन की कोटिंग हो सकती है, क्योंकि ये पावर जो होता है काफी हाई क्वालिटी वाला होता है या फिर बहुत ज्यादा अमाउंट का होता है, तो उतने पावर को सस्टेन करना, ठीक है, ऐसा नहीं होना चाहिए कि उसके हीटिंग इफेक्ट की वजह से ये मेल्ट हो जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, जो बेल्ट होता है या जो पावर ट्रांसमिशन होता है उसके लिए हम क्या करते हैं, नियोप्रीन से बना हुआ रबर यूज करते हैं। कोई कंफ्यूजन है किसी को कहीं पर भी, तो मैंने पॉलीमर के जितने भी यूजेज हैं सब मैंने कवर कर लिया। प्लास्टिक की मैं बात कर रहा हूं, हालांकि प्लास्टिक सिर्फ यहीं तक है, नियोप्रीन रबर का कंटेंट है और आगे आप सीखेंगे भी रबर के अंदर। तो अब जो चलने वाला है सेकंड हाफ, वो होने वाला है रबर आपका। और रबर गारंटी मैं दे रहा हूं, रबर भी प्लास्टिक से इजी होने वाला है, प्लास्टिक से इजी होने वाला है रबर। बस आपको क्या करना है, आपको हमारे साथ बने रहना है। तो जल्दी से इस जो वीडियो चल रहा है इसको आप जो देख रहे हैं उसको लाइक कर लीजिए, और जो लोग इस चैनल पे बने हैं उसे शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ में, और बता दीजिए कि Eklavya Batch जो है आपको पीसीएम, यहाँ पे जो सब्जेक्ट चल रहा है आपके लिए इंजीनियरिंग के लिए या फिर मेडिकल के लिए पीसीएम या पीसीबी, जो भी आपकी चॉइस है उसके हिसाब से आप क्या कर सकते हैं, Telegram Channel पे ज्वाइन हो सकते हैं और वहां से आपको प्रॉपर डेली अपडेट्स मिलते रहेंगे हर एक लेक्चर के। तो बात करते हैं रबर की, चलो शुरू करते हैं। चलो, तो इस तरह से जो आपको कंटेंट यहाँ पे दिखाई दे रहा है, अब समझ में आ चुका होगा कि अच्छा ये सिस क्या होता है। सिस जो होता है कहीं ना कहीं वो आइडेंटिकल जो एटम्स होते हैं कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड के आजू बाजू जो एटम अटैच होते हैं वो कहीं ना कहीं अगर ऊपर अटैच है तो आप बोलेंगे कि यार ये तो सिस है, अगर क्रॉस में अटैच है, अपोजिट डायरेक्शन में अटैच है तो उसको हम ट्रांस बोलते हैं। और ट्रांस आपको पॉलीमर मिलता है नेचुरल पॉलीमर में, बट ये आपको इनइलास्टिक नेचर दिखाएगा। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं बता रहा हूं आपको, कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। सब एक और चीज आपके लिए अच्छी बन जाती है कि जो ट्रांस होता है ना, जो ट्रांस होता है उसको हम बहुत जगह पे गुट्टा पर्चा के नाम से भी जानते हैं। ये आपको इस बार के सिलेबस में जो बच्चे इस बार MHT-CET वाले हैं उनको सिलेबस में नहीं मेंशन किया है, बट जेई और नीट वाले ध्यान से सुन लो जरा इसको। ट्रांस 1,4 पॉलीआइसोप्रीन को बहुत जगह पे गुट्टा पर्चा के नाम से भी जाना जाता है। क्लियर है? चलो, तो अब हम क्या करने वाले हैं कि जो नेचुरल रबर हमने अभी भी देखा है इसके बारे में आपको एक बेसिक आइडिया मिल चुका है। तो जो इसका अगला कंटेंट होगा वो कहीं ना कहीं मैं नेक्स्ट लेक्चर में लेकर आऊंगा, और इस उम्मीद में कि जो भी इस चैनल को देख रहे हैं, जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं, वो महाराष्ट्र के कोने कोने तक MHT-CET, JEE, NEET के बच्चे जो भी आपको दिख रहे हैं, जो भी आपके कॉन्टेक्ट में हैं, उन्हें बता दीजिए Eklavya Batch एक ऐसी बैच है जो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट, बिल्कुल फ्री, बिल्कुल मुफ्त हम बोल सकते हैं, आपको फिजिक्स, chemistry, मैथ्स, बायो चारों सब्जेक्ट की वेल प्रिपेयर्ड आपको क्या हो रही है यहाँ पे ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं, और वो क्लासेस जो रहेंगे आपके यूट्यूब चैनल के थ्रू मिलेंगे, आपको मिलेंगी, और आप आसानी से जब चाहें तब उसे आप देख सकते हैं, ठीक है। लेकिन उसके लिए करना क्या होगा, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहां पे Eklavya Batch एक Telegram Channel बना हुआ है, वहां पे जाइए, उस लिंक को क्लिक करके पहले आप चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जिससे कि आपको आने वाले हर एक लेक्चर का अपडेट समय के पहले मिल जाए कि यार ये लेक्चर अब अपडेट होने वाला है या अपलोड होने वाला है।
ये लेक्चर इस सब्जेक्ट का यहाँ पे आने वाला है, तो इससे आप आसानी से क्या होंगे, हमसे कनेक्टेड रहेंगे। दूसरी बात, वहां पे जाने का एक और फायदा कि आपको जब भी हम एमसीक्यू की प्रैक्टिस कराएंगे आपको पहले से पता रहेगा कि हम अब हमें एमसीक्यू की प्रैक्टिस के लिए आज इतने बजे अलर्ट रहना है इस सब्जेक्ट के लिए। तो इससे क्या होगा कि आप उस चैप्टर को थोड़ा थॉरली पढ़ के आएंगे और जब एमसीक्यू की प्रैक्टिस होगी लाइव सेशन में तो कहीं ना कहीं आप अपने आप को देखते हुए पाएंगे कि आपका जो, अ, कहीं ना कहीं स्कोर है, रिस्पॉन्स है, बहुत अच्छा आएगा। बट ये कब होगा? जब आप हमारे साथ लगातार जुड़े रहेंगे। और जुड़ने के लिए हमने यहाँ पे लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रखा हुआ है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस रबर को खत्म कर देंगे अगले लेक्चर में। तो अगला लेक्चर जो होगा वो कहीं ना कहीं पॉलीमर का लास्ट लेक्चर होगा और उसके बाद एक और लेक्चर लेकर आऊंगा मैं आपके लिए जो कि वन शॉट होगा, पूरा पॉलीमर एक ही लेक्चर में आपको बताऊंगा, जिससे कि जो बच्चे ऑलरेडी पॉलीमर को बहुत बार पढ़ चुके हैं, अच्छे से देख चुके हैं सारे वीडियो को, तो वो सिर्फ वन शॉट का लेक्चर देख के वो चीजों क्या कर सकते हैं, हैंडल कर सकते हैं। और उसके बाद आएगा आपका सबसे मोस्ट वेटेड जो होता है कहीं ना कहीं लेक्चर, एमसीक्यू लाइव सेशन जो होता है प्रैक्टिस के लिए, आप जो हमेशा वेट करते हो कि जो एमसीक्यू वो पहले कराया जाए, वो ज्यादा से ज्यादा कराया जाए, तो वो हम लेकर आएंगे आने वाले दिनों में। चलेगा? तो इसी के साथ मैं स्टॉप कर रहा हूं, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, नेक्स्ट वीडियो में एक नए कंटेंट के साथ में। तब तक आप एंजॉय।